शुचि और रुचि एक ही कक्षा में पढ़ती हैं। एक दिन खेलते-खेलते दोनों में झगड़ा हो गया। अगले दिन शुचि ने रुचि से बात करनी चाही। रुचि ने बात नहीं की। रुचि बोली, मेरी तुम्हारी कुट्टी है। इस बात पर अध्यापिका ने कहा, रुचि, तुमने कल के कपड़े क्यों नहीं पहने? रुचि ने कहा, जी, वे गंदे हो गए थे, वही पहनती तो खराब लगता। अध्यापिका ने कहा, फिर तुम कल की बुरी बात भूलकर शुचि से बात क्यों नहीं करती? क्या तुम्हें कल के झगड़े की बात अपने मन से नहीं निकाल देनी चाहिए थी? इस बात को सुनकर रुचि ने शुचि को गले से लगा लिया और वे फिर से अच्छी दोस्त बन गईं। अब बताओ, इस कहानी से क्या सीख मिलती है?
हमें अपने दोस्तों की बुरी बातों को जल्दी भूलना चाहिए। मन में कभी कड़वी बात नहीं रखनी चाहिए।
जिस प्रकार कपड़े गंदे हो जाने पर हम उन्हें साफ धोकर फिर से पहनते हैं, उसी प्रकार यदि हमारा मन किसी के प्रति मैला हो जाए तो हमें उसके प्रति बुरे विचारों को निकालकर अच्छे विचारों को रखना चाहिए। यही मन की शुचिता है।